मेरे मसीह बहनों, सबको जय मसीह की स्वागत करते हैं एक नए वीडियो में, एक नए विषय के साथ आए हैं जो बहुत अच्छी जानकारी आपको दूंगा, क्योंकि वो समय आ चुका है जो आज पास्टरों को जलाया फूंका जा रहा है, जो मारा कूटा जा रहा है और पास्टरों का लहू बहाया जा रहा है। मेरे मसीह बहनों, ध्यान देना, मेरे वीडियो को देखने की, सोचने की, समझने की कोशिश करना। जितने लोग आज मारे कूटे जा रहे पास्टर प्रचारक, ये सब लोग कौन है? ये लहू बहा रहे यीशु मसीह के लिए। जैसे यीशु मसीह के जो बारह चेले थे उनका भी लहू बहाया जा बहाया गया था, तो आज पास्टरों का लहू बहाया जा रहा है। मेरे मसीह बहनों, आपको प्रार्थना करने की सख्त ज़रूरत है। प्रभु का वचन कहता है कि जितने पास्टरों का लहू आज इस पृथ्वी पर बहाया गया है और जिन्होंने बहाया है, कलीसिया उठाने के बाद प्रकाशित वाक्य आप पढ़ सकते हैं कि प्रकाशित वाक्य में लिखा हुआ कि एक दिन पानी के बदले लहू पिएंगे लोग। आप जो पानी देख रहे हैं, ये नदियाँ, ये, ये सोते, तालाब और घर से हैंड पंप जो पानी निकलता है, ये खून निकलेगा। तो लोग परमेश्वर के कहर का प्रकोप का सामना करने पड़ेगा उनको, तो पानी के बदले उनको एक दिन लहू पीना पड़ेगा। जिन पास्टरों का आज लहू बहाया जा रहा, परमेश्वर उनसे गिन गिन के बदला लेगा। तो ये पानी सोते सब लहू बन जाएंगे, लोग लहू पिएंगे, तो उस समय लोग मृत्यु को मांगेंगे, मृत्यु नहीं मिलेगी। परमेश्वर के क्रोध से बचना है तो प्रार्थना करना पड़ेगा। अगर परमेश्वर चाहते हैं कि मेरे बेटे बेटे तुम्हारा मन कहीं खुमार ना हो जाए, इस जीवन की चिंताओं में कहीं सुस्त हो ना जाओ और वो दिन तुम पर फंदे के समान कहीं अचानक आ पड़े जो सारे संसार के ऊपर आने वाला कहीं तुम पर ना पड़े। क्योंकि पास्टर मारे कूटे जा रहे, जेल में बंद किए जा रहे, उनका लहू बहाया जा रहा है। बहुत सारी जगह पे तो गर्दन काट दी जाती, बहुत जगह पे तो लोगों का जिंदा जला दिया जाता है मेरे मसीह बहनों। लेकिन आपके साथ ऐसा नहीं हो रहा है, इस बात के लिए परमेश्वर का शुक्रिया अदा करें मेरे मसीह बहनों, और परमेश्वर का धन्यवाद करें कि पिता ने आपको बचाया है। उन पास्टरों के लिए प्रार्थना करें जो जेल में बंद हैं, जो मारे कूटे जा रहे हैं, उनके बीवी बच्चे इंतज़ार कर रहे हैं कि मेरे पति कब लौट के आएंगे, उनके बच्चे इंतज़ार कर रहे हैं कि मेरे पापा कब लौट के आएंगे, लेकिन वो जेल में बंद है। उन पास्टरों के लिए प्रार्थना करें मेरे मसीह बहनों। बहुत सारे ऐसे पास्टर प्रचारक हैं जिनको मारा कूटा गया है यीशु के खातिर। प्रभु का वचन कहता है, धन्य हो तुम जो धार्मिकता के रंग सताए जाते हो, स्वर्ग का राज तुम्हारे लिए है। मेरे मसीह परमेश्वर का वचन कहता है, धन्य हो तुम जो सताए जाते हो, मारे कूटे जाते हो, स्वर्ग का राज तुम्हारा है। यानी अगर हम यीशु के लिए मार खाते, दुख तकलीफ सहते हैं, तो स्वर्ग का राज हमारा है मेरे मसीह, किसी और का नहीं। तो उन पास्टरों के लिए प्रार्थना करें। चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, सबको जय मसीह की स्वागत करते हैं एक नई वीडियो में और एक नए विषय के साथ, एक नई प्रार्थना के साथ। फिर से परमेश्वर का धन्यवाद करेंगे जो जीवित खुदा हमसे प्रेम करते हैं। एक नए बैकग्राउंड के साथ आए हैं, एक फिर से नई लोकेशन में आए हैं, आपके साथ प्यार बांटने के लिए परमेश्वर का संदेश लेके आए हैं।
सब जन हमारे वीडियो को वॉच पूरा किया करें, पूरा देखे करें, क्योंकि हम परमेश्वर के जो वचन बताते हैं, सच्चाई से बताते हैं, ताकि आपका जीवन बदले, ताकि आप स्वर्ग जा सकें। क्योंकि प्रभु कहते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए कि तुम्हारे मन जो है ना खुमार नहीं होने चाहिए, इस जीवन की यानी इसी जीवन की चिंताओं में कहीं सुस्त ना हो जाए। और वो दिन जो सारे संसार के ऊपर जो लोग रह रहे हैं उनके पर आने वाला है, कहीं वो दिन तुम पर फिर फंदे के समान कहीं अचानक तुम पर ना पड़े। इसलिए प्रभु कहते हैं, तुम इसी जीवन की चिंता में सुस्त ना हो जाना। जो मसीह बाबा जो अच्छे बीज होते हैं जो फल लाते हैं, लेकिन जो झाड़ियों में बीज गिरते हैं वे चिंताओं में, दुख और तकलीफ़ में पड़े रहते हैं, और जो झाड़ियाँ होती हैं उनको दबा लेते हैं तो पेड़ जो है फल नहीं ला पाता है। हमें क्या करना है मेरे मसीह बहनों, हमें प्रभु पर विश्वास करके हमें फल लाना है। जब हम फल लाएंगे तो प्रभु यीशु मसीह खुश हो जाएंगे। और हमें यही करना है, क्योंकि प्रभु ने आपके लिए हमारे लिए लहू बहाया है, तो हम भी प्रभु के लिए कुछ करें। प्रभु का वचन क्या कहता है इसको देख लेते हैं। मेरे मसीह वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, अपनी मसीह बहनों के पास बांटें। परमेश्वर का वचन क्या कहता है, भजन संहिता चौंतीस अध्याय उसका उन्नीस वचन यहाँ प्रकार से लिखा हुआ है, धर्मी पर, यानी आप और हम धर्मी हैं। कौन है? धर्मी हैं। तो धर्मी पर बहुत सी विपत्तियाँ पड़ती तो हैं, यानी धर्मी पर बहुत सारी विपत्तियाँ पड़ती तो हैं, यानी अगर आप एक धर्मी हैं तो विपत्तियाँ आएंगी, दुख तकलीफ़ें आएंगी, गरीबी आएगी, परेशानी आएंगी, विपत्तियाँ आएंगी मेरे मसीह बहनों। परंतु आगे के वचन क्या कहता है, परंतु यहोवा उन सबको, उन सबको यानी उन विपत्तियों से परमेश्वर मुक्त कर देता है आपको। यानी आप एक धर्मी हैं तो आपको सताव सहना पड़ेगा, आपको दुख तकलीफ सहनी पड़ेगी, बीमारी तक आएगी तो उसमें भी आपको खड़ा रहना पड़ेगा, दुख तकलीफ़ें आएंगी, लेकिन प्रभु कहते हैं परमेश्वर उन सब से मुक्त कर देता है। इस बात के लिए परमेश्वर का धन्यवाद किया करो, इस बात के लिए परमेश्वर का शुक्रिया अदा करो, क्योंकि वो जगत की ज्योति है, क्योंकि वो जीवन की रोटी है। जो परमेश्वर कहता है सत्य मार्ग जीवन मैं हूँ, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास जा ही नहीं सकता। मेरे मसीह बहनों, लोग आपको सताएंगे, लोग आपको गाली गलौज देंगे, लोग आपको तकलीफ़ें देंगे, लोग आपको परेशान करेंगे, लोग आपको दुख देंगे, आपको पीड़ा देंगे, आपको परेशान करेंगे, विपत्तियां आएंगी। जैसे यीशु मसीह के जो बारह चेले थे उनको भी मारा कूटा गया। यूहन्ना तो था तेल में तला गया था, लेकिन वो बच निकला था मेरे मसीह बहनों। लेकिन जो पतरस था, पतरस कहने लगा, नहीं नहीं, मुझे सीधा नहीं लटकाया जाए, मुझे उल्टा लटकाओ।
मेरे मसीह पतरस को क्रूस पर उल्टा लटकाया था, उसका सर नीचे किया गया था और पैर उसके ऊपर किए गए थे। पतरस कहने लगा था, मैं इस योग्य नहीं हूँ कि प्रभु की तरह मैं सीधा लटकाया जाऊँ, कृपा करके मुझे उल्टा लटकाया जाए। तो पतरस को क्रूस पर उल्टा लटकाया गया था। मेरे मसीह बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें उसको दी गई थी। तो हमें भी दुख और तकलीफ सहना है यीशु मसीह के लिए, क्योंकि प्रभु हमें लेने के लिए आ रहे हैं। हालेलुया। अगला वचन परमेश्वर का क्या कहते हैं, इसको देख लेते हैं। नीति वचन नौ अध्याय उसका ग्यारह वचन यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, मेरे द्वारा तो मेरी, मेरे द्वारा तो मेरी आयु बढ़ेगी और तेरे जीवन के वर्ष अधिक होंगे। यानी जब हम परमेश्वर की आज्ञाओं को मानेंगे, परमेश्वर के वचन पे चलेंगे, तो परमेश्वर का वचन क्या कहता है कि मेरे द्वारा तुम्हारी आयु बढ़ेगी, तुम्हारी उम्र बढ़ेगी, तुम अधिक कुशल से रहोगे। जब हम परमेश्वर का भय मानेंगे, परमेश्वर के वचन पे चलेंगे, तो हमारी आयु बढ़ेगी, हमारी मेरे मसीह में उम्र बढ़ेगी। इसलिए परमेश्वर के वचन पे चले, परमेश्वर की आज्ञाओं को माने, अपने माता पिता का भय माने, उनकी बातों को माने और सबसे पहली बात परमेश्वर से प्रेम करें। जब हम परमेश्वर से प्रेम करते हैं तो परमेश्वर हमारी आयु की शुद्धि रखता है। यानी परमेश्वर कहते हैं मैं धर्मियों की आयु की शुद्धि रखता हूँ। हालेलुया। चलिए अगला वचन देखते हैं कि परमेश्वर का अगला वचन क्या कहता है। मेरे मसीह अगला वचन परमेश्वर का दूसरा राजा अठारह अध्याय उसका सात वचन यहाँ प्रकार से लिखा हुआ है, यहोवा उसके संग रहा और जहाँ कहीं वह जाता था वहाँ उसका काम सफल होता था। जब भी कोई काम करे, दुआ करके करे, प्रार्थना करके करे। आप जहाँ कहीं जाएंगे आपके हर एक काम सफल हो जाएंगे। जो जिस काम में आप हाथ लगाओगे वो काम आपके सफल हो जाएंगे। आप उस काम अगर प्रार्थना करके वो काम करोगे। हालेलुया। मेरे मसीह बहनों, अगर वो काम परमेश्वर से प्रार्थना करके करोगे, दुआ करके करोगे, तो आपके काम सफल हो जाएंगे। आपकी हर एक प्रार्थना को सुनी जाएगी। परमेश्वर आपके संग संग रहेगा, आपके हर एक काम बनेंगे। जहाँ कहीं आप जाओगे परमेश्वर राजा आपके साथ रहेगा, क्योंकि वो सर्वशक्तिमान ईश्वर कहता है कि डर मत, मैं तेरे साथ हूँ। जितना बड़ा परमेश्वर कहता है डर मत, मैं तेरे साथ हूँ। आप विश्वास रखें, आप भरोसा रखें, आपके हर एक काम बनेंगे मेरे मसीह बहनों। आप जिसको चाहते हैं, पसंद करते हैं, लव मैरिज करना चाहते हैं तो परमेश्वर से प्रार्थना करके करें। पत्नी मांगते हैं तो परमेश्वर से प्रार्थना करके मांगे, ताकि आपको भली पत्नी यहोवा दे सके। लड़ाकू पत्नी मिल जाएगी जो लड़ती झगड़ती रहती है, कोई फ़ायदा नहीं, ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी। परमेश्वर का वचन कहता है बुरी जो स्त्री होती है वो आपको नहीं मिलनी चाहिए। स्त्री अगर आपको भली मिली है इज्जत करेगी, जो लड़ाकू स्त्री होगी आपकी इज्जत नहीं करेगी। मेरी मसीह बहनों, छत के छत के कोने पे जो राजा महाराजा होते हैं उस महल में रहने से अच्छा है कि आप किसी गरीब के घर में रह लो, किसी कुटिया बना के रह लो। लेकिन जो लड़ाकू स्त्री होती है, जो लड़ती झगड़ती रहती है, उसके संग रहने से आपका जीवन खराब हो जाएगा। तो मेरे मसीह ऐसी पत्नी चुने जो परमेश्वर का भय मानती हो, जो प्रार्थना करती हो, जो परमेश्वर के वचन पे चलती हो। आप वैसी पत्नी चुने, सुंदरता पे ना जाएं।
सुंदरता तो सबके पास नहीं होती है, लेकिन जो तन होता है, जो बदन होता है, वो सबके पास होता है। तो एक पत्नी भली पत्नी यहोवा ही दे सकता है मेरे मसीह बहनों। चलिए अगला वचन देखते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हालेलुया। मेरे मसीह बहनों, मैं आपको एक अच्छी बात बताना चाहता हूँ। जो आपके दादा होंगे, परदादा होंगे, नानी नाना होंगे, वो एक्सपायर हो गए होंगे, वो मर गए होंगे। अगर विश्वास नहीं किया होगा तो उनकी आत्मा आज नरक लोक में होंगी, तड़प रही होगी, चिल्ला रही होगी और एक बूंद पानी के लिए भीख मांग रही होगी। जैसे धनवान भी कह रहा था, हे पिता अब्राहम, मुझे सिर्फ एक बूंद पानी पिला दे, ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक बूंद पानी पिला दे। अब बताइए, एक बूंद पानी से क्या उसकी प्यास बुझेगी? लेकिन तब भी कह रहा था कि सिर्फ एक ही बूंद पानी पिला दे। जब पृथ्वी पर था धनवान तो अच्छी अच्छी रोटियां खाता था, चिकन मटन खाता था और मलमल के कपड़े पहनता था, बैंगनी रंग के कपड़े, और गद्दे या सोफे पे सोता होगा शायद। लेकिन उधर जो गरीब लाजर था, उसके घाव जो फोड़े निकले होते, मवाद बह रहा होगा, खून निकल रहा होगा, लेकिन तब भी वो परमेश्वर का धन्यवाद करता था। जो धनवान, तब भी वो लाजर जो था वो परमेश्वर का धन्यवाद करता था, लेकिन जो धनवान था वो परमेश्वर का भय नहीं मानता था। गरीब लाजर की कभी इज्जत नहीं करता था, लेकिन जो उसकी जूठन का खाना गिरता था उससे पेट वो भरा करता था। और जो कुत्ते थे गली मोहल्ले के, आके उसके घाव को चाटते थे। चाटते नहीं होंगे, काट भी लेते होंगे, क्योंकि जो कुत्ते होते मांस चाटते नहीं, खाते हैं। मेरे मसीह बहनों, मांस नोचते हैं। आप शायद देखा होगा कि जानवर पड़े होते हैं ना, तो कुत्ते उसके नोच नोच के खाते हैं। तो धन जो लाजर था गरीब, उसके घाव के कुत्ते लोग चाट रहे थे, तो तब भी वो परमेश्वर का धन्यवाद कर रहा था। लेकिन जो अमीर था धनवान, वो मज़े मार रहा था। एक समय की बात आती है भाई, दोनों की उम्र हो जाती है, उम्र ऐसे कटती जाती है, कटती जाती है, कटती जाती है, अचानक मर जाते हैं दोनों। एक को तो स्वर्गदूत जाते हैं, गरीब लाजर की आत्मा को स्वर्गलोक स्वर्गलोक लेके जाते हैं, लेकिन जो धनवान होता है मेरे मसीह बहनों, उसकी जो नरक के दूत होते हैं जो तड़पाने के लिए आते हैं। आपको जो मरोगे तो आपकी आत्मा को स्वर्गदूत लेके जाएंगे स्वर्गलोक। लेकिन जो व्यभिचारी लोग होते हैं, जो हत्यारे होते हैं, जो टोना टटका करते हैं, उनकी आत्मा को नरक के दूत लेने आते हैं। जो नरक में डाले वो तड़पाते हैं लोगों को, तो वहाँ के दूत आते हैं लेने के लिए। तो ऐसे ही धनवान की आत्मा को नरक के दूत आए थे लेने के लिए। तो धनवान क्या कह रहा था, हे पिता अब्राहम, मुझे सिर्फ एक बूंद पानी पिला दीजिए, कृपया करके मैं ज्वाला में तड़प रहा हूँ। हालेलुया। तो ऐसे भीख मांग रहा था, लेकिन उसको एक बूंद पानी नहीं पिलाया गया। तब बताइए, मज़े मारकर मटन चिकन खाकर मलमल के कपड़े पहनकर आज वो दुख भोग रहा है, आज वो तकलीफ़ें सह रहा है, उसे क्या मिला? इसीलिए प्रभु एक बात याद रखना, जो प्रभु यीशु मसीह कहते हैं, यदि एक मनुष्य सारे जगत को प्राप्त करे और अपने प्राण की हानि उठाए तो उसे लाभ क्या होगा? अगर सब कुछ आप संसारिक वस्तुएं प्राप्त कर ली हैं, सब कुछ आपने प्राप्त कर लिया है और मरने के बाद अपने प्राण को आपने नहीं बचा पाया है, तो आपका जीवन बेकार है मेरे मसीह। मरने के बाद अगर आप हमेशा हमेशा के लिए नरक जा रहे, क्योंकि धर्मी जन हमेशा हमेशा के लिए अनंत जीवन में जाएंगे, लेकिन जो दुष्ट होंगे अनंत विनाश का दंड भोगेंगे, यानी जिसका कोई अंत नहीं होगा, कभी नहीं मरेंगे। नरक में जो जाएगा इंसान कभी नहीं मरेगा, क्योंकि वचन खुद कहता है, साबित करता है कि वहाँ की आग नहीं बुझती है और कीड़े जो मकोड़े होते हैं वो कभी नहीं मरेंगे। नरक में तो कभी कीड़े मरेंगे नहीं, आग बुझेगी नहीं, तो वहाँ हमें भूल कर भी नहीं जाना है, ये प्रभु कहते हैं। हालेलुया। और अगर आपसे गलतियाँ हुई हैं, अगर आपसे अपराध हुए हैं, अगर आपसे पाप हुए हैं, तो प्रार्थना में माफ़ी मांगे, परमेश्वर आपके जीवन को बदल देंगे। मेरे मसीह बहनों, आप पति पत्नी हैं तो प्रार्थना करें, ठीक है, प्रार्थना करके जाएं ताकि जब यीशु मसीह आए तो आप दोनों स्वर्ग चले जाएं। लेकिन वचन क्या कहता है, एक लिया जाएगा दूसरा छोड़ा जाएगा। आप पति विश्वासी होगी तो भाई पत्नी जाएगी, पति विश्वासी होगा, रात दिन जो प्रार्थना करता बाइबल पढ़ता है तो पति चला जाएगा, पत्नी लटक जाएगी यहीं पे, और पत्नी कहेगी मेरा पति कहाँ गया, मेरा पति कहाँ गया। फ़ायदा क्या होगा, रोने से कुछ मतलब नहीं बनता है। तो जिसको जाना था वो तो चला गया, अब क्या है, दरवाज़ा पीटो पीटो। तब प्रभु क्या कहता है, हे ये लोग क्या कहेंगे, हे स्वामी मेरे दरवाज़ा खोल, लेकिन स्वामी उत्तर देगा आप दरवाज़ा नहीं खुलेगा, मैं तुम्हें नहीं जानता तुम कहाँ के हो। अभी परमेश्वर हमें और आपको मौका दे रहा है कि पश्चाताप करो, मन फिराओ, परमेश्वर के पास लौट आओ। लेकिन हम क्या करते हैं, हम परमेश्वर के पास नहीं आते हैं, हम संसारिक वस्तु में बने रहते हैं, हम व्यभिचार में फंसे रहते हैं, सांसारिक चीज़ों में रोटी कपड़ा मकान में फंसे रहते हैं, हम तो अपनी तैयारी नहीं करते हैं। लेकिन जैसे प्रभु यीशु मसीह आएंगे, रैप्चर हो जाएगा, हम छूट जाएंगे, तो हमें फिर कौन ले जाएगा। हम फिर बिन चरवाहों के भेड़ों के समान इधर भटकते रहेंगे, फिर हमारा जीवन खराब हो जाएगा, फिर आपको मसीह विरोधी के हाथों में जाना पड़ेगा। और वहाँ अगर आप चले गए तो बाइबल बताती है नरक से भी ज़्यादा यहाँ पे आपको तकलीफ झेलनी पड़ेगी, क्योंकि जो सूरज है अभी का, ये जो सूरज इतनी धूप देता है ये तो कम है, ये सूरज पृथ्वी के नीचे आ जाएगा, थोड़ा नज़दीक आ जाएगा, क्योंकि सूरज जो है पृथ्वी से ती दो गुना बड़ा है मेरे मसीह में, पृथ्वी से दो गुना सूरज बड़ा है, बड़ा है पृथ्वी से सूरज। तो सूरज पृथ्वी के नीचे आ जाएगा तो उस समय बाइबल बताती है लोग झुलस जाएंगे, लोग झुलस जाएंगे, उनकी चमड़ियाँ सिकुड़ जाएंगी। तो उस समय बाइबल बताती है लोग मौत मांगेंगे, मौत नहीं मिलेगी, मृत्यु को ढूंढेंगे, मृत्यु उनसे दूर भागेगी। बाइबल बताती है लोग पहाड़ से कहेंगे, क्योंकि उस समय पृथ्वी हिलाई जाएगी तो सारे पहाड़ टूट जाएंगे। तो उस समय जो मनुष्य होंगे वो पहाड़ से कहेंगे, हे पहाड़ हम पर गिर पड़, क्योंकि मुझे जो इस सिंहासन में जो मेमना बैठा उस मेमने से बचा ले। लेकिन पहाड़ कहेंगे मैं नहीं गिरूंगा क्योंकि यहोवा ने मुझे मना किया है। तो उस समय मृत्यु भी नहीं मिलेगी। ऐसा हाल आपके साथ नहीं होना चाहिए। हालेलुया। इसीलिए जो प्रभु कहते हैं हमें उनकी बातों को मानना है, जो प्रभु कहते हैं उनकी बातों को फॉलो करना है। अगर हम उनकी बातों को फॉलो करेंगे, उनकी बातों को मानेंगे तो जीवन भर सुख रहेंगे, जीवन भर शांति रहेंगे, क्योंकि शांति का परमेश्वर यीशु मसीह है। यहाँ पे लोग संसारिक लोग शांति नहीं है। प्रभु कहते हैं ढांढस बांधो, मैंने तुम्हें संसार में से चुन लिया है। प्रभु कहते हैं संसार में तुम्हें तकलीफ़ें होती हैं, बीमारी है, दुख है, तकलीफ़ है, लेकिन प्रभु कहते हैं, ढांढस बांधो, मैंने तुम्हें संसार में से चुन लिया है। यानी प्रभु क्या कह रहे हैं कि ढांढस बांधो, चिंता ना करो, परेशान ना ज़्यादा हो, मैं तुम्हें लेने के लिए आऊँगा, ढांढस बाँध बांधो, मैंने तुम्हें संसार में से चुन लिया। यानी प्रभु यीशु मसीह कह रहे हैं कि मैंने तुम्हें संसार में से चुन लिया है। मेरे मसीह ने फिर से एक बात कह रहा हूँ कि अगर आप सब कुछ खा पी कर, सब कुछ ऐश की ज़िंदगी जीकर, कपड़े अच्छे पहन कर और अच्छा खाना चिकन मटन खाकर अगर बुढ़ापे में मरने के बाद नरक जा रहे हैं तो आपने कुछ नहीं कमाया, आपका सब कुछ बर्बाद हो गया। और यही बात सब कुछ दुख भोग कर, परेशानी उठाकर और हमेशा हमेशा के लिए एक अच्छी ज़िंदगी जीने के लिए जा रहे हैं स्वर्ग, जो सोने का मकान होगा, आप उसमें रहोगे। आप एक सोने की अंगूठी नहीं बनवा पाते हो, लेकिन प्रभु आपको सोने का घर देगा, उसमें आप रहोगे, राजा और रानी बनोगे, अपनी पत्नी के साथ रहोगे, मेरे मसीह अपने बच्चों के साथ रहोगे, तो उस घर में रहोगे। और अगर आप अपने प्राण को नहीं बचा पाए तो कोई फ़ायदा नहीं है। मेन बात यह है, गरीब हो बने रहो, परेशान दुखी हो परमेश्वर से प्रार्थना करो, दुख दूर हो जाएंगे। लेकिन प्रभु नहीं चाहता कि आप बीमार पड़े रहो, प्रभु नहीं चाहता कि हम दुखी रहो, चिंता में गरीबी रहो। हमारी गलती होती है, जब हम कभी पाप करते हैं तो दुख तकलीफें आ जाती हैं, लेकिन प्रभु हमें तब भी छड़ी लगाते हैं, प्रभु हमें तब भी ताड़ना देते हैं, प्रभु हमें तब भी प्रेम करते हैं, क्योंकि वो प्रेम का परमेश्वर है। मेरे मसीह परमेश्वर कहते हैं, ना मैं तुझे कभी धोखा दूंगा, ना मैं तुझे कभी छोड़ूंगा, मत डर, क्योंकि तेरे साथ मैं हूँ। हालेलुया। चलिए प्रार्थना करते हैं। वीडियो को लाइक करें, छोड़ के ना जाए, प्रार्थना जरूर करें ताकि आपको अच्छी नींद मिले। हालेलुया। हे हमारे स्वर्गीय पिता परमेश्वर, प्रभु आपकी महिमा करते हैं, प्रभु आपकी बड़ाई करते हैं, प्रभु आपकी तारीफ़ करते हैं, क्योंकि आप तारीफ़ के योग्य हैं। आप जगत की ज्योति हैं प्रभु, आप जीवन की रोटी हैं, आप उद्धारकर्ता परमेश्वर हैं, आप न्याय परमेश्वर पिता। आपने हमें बचाया है, आपने हमें संभाला है, आपने हमें जीवन दान दिया है, आपने उद्धार किया है। आपकी महिमा करते हैं पिता, आपकी तारीफ़ करते हैं पिता, आपकी जय जयकार करते हैं पिता, क्योंकि आप जगत की ज्योति हैं, जीवन की रोटी हैं। मेरे मसीह उद्धारकर्ता परमेश्वर के पास आइए। राजाओं का राजा है वो, प्रभुओं का प्रभु है वो, जगत की ज्योति है वो, जीवन की रोटी है। जीवन की रोटी परमेश्वर है, उसके पास आइए। अगर आप उसके पास आओगे जीवन मिलेगा, क्योंकि प्रभु कहते हैं सत्यमा जीवन मैं हूँ। प्रभु ये प्रार्थना करने के बाद गहरी नींद में जाएंगे, सो जाएंगे पिता, अपनी अच्छी खासी सुख की नींद न, चैन की नींद न प्रभु जी। कोई गंदी विचार, कोई दुष्ट आत्मा इन्हें परेशान करने के लिए आने ना पाए। प्रभु आप इनके परिवार की रक्षा करें, जो भी इनसे गलतियाँ हो गई हैं प्रभु आप इन्हें क्षमादान करें, इन्हें माफ़ करें पिता, इन्हें क्षमादान करें। यहोवा को पुकारे मेरे मसीह में परमेश्वर से प्रार्थना करें, अपने आप को, अपने बेटे बेटियों को यीशु मसीह के लहू से ढककर सोएं, ताकि आपको कोई गंदे विचार ना आने पाए, ताकि आपको दुष्ट आत्मा कोई परेशान ना करने पाए, क्योंकि यीशु मसीह के नाम से दुष्ट आत्माएं डरती हैं, यीशु मसीह के नाम से दुष्ट आत्माएं थरथराती हैं, कांपती हैं। धन्यवाद करते हैं प्रभु, क्योंकि आप पिता हैं। धन्यवाद करते हैं प्रभु जो रात की प्रार्थना कर रहे हैं, प्रभु आप इनकी मदद करें, आप इनकी चिंताओं को दूर करें प्रभु, आपने ब्लेसिंग दीजिए पिता, आप इनकी सहायता कीजिए। आप राजाओं के राजा हैं, आप जगत की ज्योति हैं, जीवन की रोटी हैं। धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। प्रभु इस प्रार्थना को सुने, यीशु मसीह आपके नाम से मांग लेते हैं, सुने और स्वीकार करे प्रभु, और जल्दी से उत्तर दे।
हालेलुया, आमीन।